हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं किस तरह से आप Class 10th में ही अपनी जेईई या नीट प्रिपरेशन की FOUNDATION बिल्ड कर सकते हैं और ये जो टाइम अभी आपको मिला है उसे यूटिलाइज करते हुए अपने कॉम्पिटिटर्स के ऊपर एक कॉम्पिटिटिव एज गेन कर सकते हैं। तो अभी अभी आपके Term 1 एग्जाम्स खत्म हुए हैं और कुछ समय बाकी है आपके Term 2 एग्जाम शुरू होने के पहले। इस टाइम को अगर आप ढंग से यूटिलाइज करते हैं तो आगे आने वाले जो 2 साल हैं उनमें आपको कोई भी दिक्कत फेस नहीं करनी पड़ेगी और आप सभी एग्जाम्स में एक आसान तरीके से अच्छी रैंक ला सकते हैं। ये करना कैसे है, इसके लिए मैं आपको 4 स्टेप्स बताऊंगा या 4 पॉइंट्स बताऊंगा जिनके बेसिस पर आप अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जो करना है वो है स्ट्रीम सिलेक्शन। मतलब आपको डिसाइड करना है कि आप पीसीएम, पीसीबी या पीसीएमबी वाली स्ट्रीम चूज करेंगे। हो सकता है आपके मन में हो कि आप बोर्ड के रिजल्ट के बाद इसे चूज करने वाले थे, लेकिन मैं आपको बता देता हूं अगर आप अभी ये चॉइस कर लेते हैं तो ये काफी ज्यादा आपको हेल्प करेगी और मार्क्स आप उसी हिसाब से अपना टारगेट करके चल सकते हैं। स्ट्रीम सिलेक्शन पर एक वीडियो मैं नेक्स्ट वीक या नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक लाने वाला हूं, आप उसे भी एक बार रिफर कर लें। अगला है जो कॉमन चैप्टर्स आपको उठाने हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या बायोलॉजी के। स्ट्रीम सिलेक्शन आपने कर लिया है तो आपको पता है आप कौन-कौन से सब्जेक्ट्स चूज करने वाले हैं। अब उन सब्जेक्ट्स के कॉमन चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। कॉमन चैप्टर्स कौन से? मान लीजिए आपने Class 9th में एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ी थी या Class 10 में पीरियोडिक टेबल पढ़ी थी, तो आप यही दो चैप्टर्स Class 11th की केमिस्ट्री बुक से पढ़ सकते हैं। सिमिलरली Class 10th में आपने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ी थी, Class 9th में आपने मोशन, लॉज ऑफ मोशन वगैरह पढ़ा था, तो वो भी आप Class 11th की फिजिक्स बुक से कर सकते हैं। मैथ्स में सीरीज, क्वाड्रेटिक जैसे चैप्टर्स, बायोलॉजी में डाइवर्सिटी, सेल, टिश्यू जैसे चैप्टर्स, ये चैप्टर्स कॉमन है तो आप पहले इन्हें ही टारगेट करने की कोशिश करें। अगला है कि आपको सोर्स कौन-कौन से फॉलो करने हैं। सबसे पहला और फोरमोस्ट सोर्स है एनसीईआरटी। आपको एनसीईआरटी बुक की रीडिंग देनी है। एनसीईआरटी में ज़्यादातर चीज़ें काफ़ी क्लियरली और सिंपल लैंग्वेज में लिखी होती हैं और साथ ही जो मेजर पॉइंट्स होते हैं उन्हें हाईलाइट कर दिया जाता है पहले से ही। तो आप कोशिश करें कि सबसे पहले एनसीईआरटी को ही रीडिंग देने की। एनसीईआरटी पढ़ते वक्त हो सकता है क्योंकि आप पहली बार इन कॉन्सेप्ट्स को देख रहे हैं तो वहां पर कुछ आपको दिक्कतें आई। उन दिक्कतों को सॉर्ट करने के लिए या फिर उन डाउट्स को हटाने के लिए आप कोई भी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म चूज कर सकते हैं। यूट्यूब पर ही काफ़ी सारे फ्री लेक्चर्स अवेलेबल हैं, आप वहां से जाकर इन्हें देख लें। यहां पर मैं आपको एक वार्निंग दे देता हूं, अगर आप ऑनलाइन लेक्चर्स देखने वाले हैं तो वहां पर आप कोशिश करें कि एक ही सोर्स पर स्टिक करके रहें। मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स 4-5 सोर्स को जाकर देखते हैं और फिर उन सभी के नोट्स लेकर बैठ जाते हैं, तो इस केस में आपका लॉस होगा। आप कोशिश करें कि नोट्स एक ही सोर्स से बनाएं और अपना ज्यादा से ज्यादा टाइम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस या फिर नए कॉन्सेप्ट को सीखने में लगाएं।
अगला है कि Term 2 के साथ आपको इसे कैसे मैनेज करना है। तो Term 2 की जैसी आपकी पढ़ाई स्कूल में या फिर घर में चल रही थी पहले, वैसे ही चलती रहनी चाहिए। आप इस जेईई या NEET Foundation को हर दिन 3 घंटे का टाइम देने की कोशिश करें, 3 नहीं तो एटलीस्ट 2 का। इसमें से आप 2/3 ऑफ द टाइम, मतलब अगर आप 3 घंटा दे रहे हैं तो उसमें से 2 घंटा आप कोशिश करें लेक्चर्स देखें शुरुआती दिनों में, और 1 घंटे का टाइम क्वेश्चन के प्रैक्टिस में लगाएं। जैसे जैसे आप थोड़े प्रोफिशिएंट होते जाएंगे, जैसे जैसे आपका सिलेबस थोड़ा आगे बढ़ता जाएगा, वैसे आप कोशिश करें कि लेक्चर्स को थोड़ा कम टाइम देते हुए क्वेश्चन प्रैक्टिस का टाइम बढ़ा दें। इसके साथ ही एक चीज़ जो आपको करनी है वो ये है कि लेक्चर्स को कोशिश करें 1.5x या 2x पर देखने की, जिससे आपका कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी आ सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर्स कवर कर सकें। आपको ये टाइम बहुत ही अच्छे ढंग से यूटिलाइज करना है, आपको अपने टारगेट को मन में लेकर चलना है। आप कोशिश करें कि इसी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इन कॉम्पिटिटिव वाले डेज में थोड़ा आगे निकलने की। Thank you.